नमस्कार शिक्षक साथियों, आप सभी का मेरे चैनल में पुनः स्वागत है। साथियों, जैसे कि अब हमारा सप्ताह ग्यारह चल रहा है तो अभी हमें आवधिक आकलन करना है तो हम हिंदी विषय का आवधिक आकलन देखते हैं कि किस प्रकार से हम करेंगे। यह हमारा प्रथम आवधिक आकलन होगा। जैसे कि अब सप्ताह बारह में हमें ये लेना है तो देख सकते हैं आप यहाँ पर सप्ताह ग्यारह के छठवें दिन छठवें दिन हमें यह आवधिक आकलन करना है जो कक्षा एक के लिए होगा। और साथ ही जो कक्षा दो का आवधिक आकलन होगा वो हमें बारहवें सप्ताह के पहले दिवस में करना है और यहाँ पे सप्ताह ग्यारह के छठवें दिवस में हमें कक्षा एक का आवधिक आकलन करना है, तो जो हमारा प्रथम आवधिक आकलन होगा। तो आइए देखते हैं कि इसे किस प्रकार से कर, पूर्ण करेंगे, संधारित करके रखेंगे, आकलन ट्रैकर प्रपत्र जो हमारा है वह तैयार करेंगे। तो देखते हैं यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, देख सकते हैं आप, निर्देश दिए हुए हैं। बच्चों का आकलन करें और देखें कि बच्चे क्या कर पा रहे हैं और कौन सी दक्षता में उन्हें अभी और मदद की ज़रूरत है। इस आकलन के आधार पर सप्ताह बारह की आओ दोहराएँ गतिविधियाँ कराएँ। आकलन दो तरह से करना है, मौखिक और लिखित। जैसे यहाँ लिखा हुआ है, बच्चों के आकलन के जवाब को संकलन प्रपत्र में भरें। तो इस प्रकार से जो भी बच्चे हम आकलन के दौरान जो बच्चे जवाब देंगे उसे हम संकलन प्रपत्र में भरेंगे। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा है प्रति बच्चा अनुमानित समय तीन से चार मिनट। यहाँ पर लगभग अनुमानित समय दिया गया है, तीन से चार मिनट हम ले सकते हैं, इससे ज़्यादा भी हो सकता है। अब आइए देखते हैं और क्या लिखा हुआ है निर्देश में। मौखिक भाषा विकास, कहानी या कविता सुनाना। यहाँ पर लिखा हुआ है, पहला पॉइंट है, बच्चे को कोई एक कहानी कविता सुनाने के लिए कहें। ट्रैकर में कुछ नहीं बोला, कोशिश किया, सुना पाया पर सही का निशान लगाएँ। इस प्रकार से हमें अगर बच्चा कोशिश कर रहा है या सुना पाया तो हमें सही का निशान लगाना है। कुछ नहीं बोला है, जब बच्चे ने प्रश्न सुनकर कुछ नहीं बोला तो उस पर सही का निशान लगाएँगे। कोशिश किया, प्रश्न सुनने के बाद बच्चे ने कहानी कविता से संबंधित कुछ शब्द या एक दो लाइन सुना पाया। सुना पाया, चौथा है सुना पाया, जब बच्चे ने कहानी कविता की अधिकतम वाक्यों को सुना पाया तो हम वहाँ पे टिक कर देंगे। अब आइए देखते हैं ध्वनि जागरूकता। तो ध्वनि जागरूकता में कुछ शब्द दिए हुए रहेंगे, शब्दों में आवाज़ों की संख्या बता पाना। जैसे मैं आपको एक शब्द बोलूँगा या बोलूँगी, आपको इस शब्द को ध्यान से सुनना है, फिर आपको बताना है कि इस शब्द में कितनी आवाज़ें हैं। इस प्रकार से बच्चे बताएंगे। शब्द को दो से तीन बार बोल सकते हैं। ऊपर दिए गए शब्दों में से कोई एक शब्द बोलें। अगर सही संख्या बताई तो ट्रैकर में सही का निशान हम लगाएंगे। अब आइए देखते हैं वर्ण पठन, उदाहरण है ह, न, इस प्रकार से हम वर्ण बच्चों से पढ़वाएँगे। उदाहरण में दो वर्णों ह और न को पढ़कर बता दे कि वर्ण कैसे पढ़ना है। एक एक कर सभी वर्णों को पढ़ने के लिए कहें। बच्चे के द्वारा पढ़े गए सही वर्णों को गिनते रहें और ट्रैकर में भरें। तो इस प्रकार से बच्चे जितने भी वर्ण पढ़ रहे हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ वर्ण दिए गए हैं, यहाँ पर है ना, कुछ वर्ण दिए गए हैं। तो इन्हीं वर्णों को हमको बच्चों को पढ़कर सुनाना है। बच्चे सुनाएँगे पढ़ के और बताएँगे कि ये कौन सा वर्ण है। अगर बच्चा जितने भी वर्णों को पढ़ पाता है उनकी संख्या को हमें वहाँ पे भरना है, जो हमारा ट्रैकर रजिस्टर होगा उसमें भरना है। अब आइए देखते हैं इसके आगे। अब आइए देखते हैं पृष्ठ क्रमांक जो हमारा एक सौ इकसठ है उसमें भी यहाँ पर कक्षा एक के लिए उसी के आगे है शब्दांश पठन, उदाहरण तो और तौ, इस प्रकार से उदाहरण दिए हुए हैं। उदाहरण में दो शब्दांश तो और तौ पढ़कर बता दें। बच्चों को हमें पढ़कर बताना है कि इसे इस प्रकार से पढ़ना है। बच्चों को शब्दांशों को पढ़ने के लिए कहें। बच्चे के द्वारा पढ़े गए सही शब्दांश को गिनते रहें और ट्रैकर में भरें। तो इस प्रकार से हमें ट्रैकर में भरना भी है। यहाँ पर कुछ शब्दांश लिखे गए हैं तो इन्हें ही बच्चों को पढ़वाना है और हमें ट्रैकर रजिस्टर में भरना है। अब अगला है वर्ण लेखन, श्रुत लेखन। इसमें लिखा है ऊपर वर्ण पठन में दिए गए वर्णों को बोलें और बच्चों को वर्कबुक में सप्ताह बारह दिवस एक के वर्ण लेखन वाले बॉक्स में लिखने को कहें। इस प्रकार से हम यह करवाएँगे। आगे बताते हैं कि हमें यहाँ इस पे कहाँ पर वर्क करवाना है। अगला है वर्ण आ, ई ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ, क, ख, ग, घ। तो इस प्रकार से यह वर्ण दिए गए हैं। वर्णों को बारी बारी से आराम से बोलें। एक वर्ण को तीन बार से ज़्यादा ना बोलें। बोलने के बाद बच्चों से पूछ लें कि कौन सा वर्ण लिखना है। तो इस प्रकार से यह हमें वर्ण लेखन का श्रुत लेखन हमें करवाना है। अब है हमारा शब्दांश लेखन, श्रुत लेखन। इसमें ऊपर शब्दांश पठन में दिए गए शब्दांशों को बोले और बच्चों को वर्कबुक सप्ताह बारह दिवस एक के शब्दांश लेखन वाली जगह में लिखने को कहें। शब्दांश जैसे का, खा, गा, घा, इस प्रकार से जो दिए हुए हैं उन्हें बोलना है और शब्दांश को आवाज़ की इकाई के रूप में एक साथ बोलें। जैसे को, न की वर्ण और मात्रा अलग अलग, फिर उस पर मात्रा लगाकर जैसे क पर ओ की मात्रा को, इस प्रकार से हमें यह बच्चों से बोलना है और बच्चे इसे श्रुतलेखन के रूप में लिखेंगे। अब आप यहाँ देख सकते हैं जैसे श्रुतलेखन में लिखा था कि यह हमें सप्ताह बारह के दिवस एक में करवाना है, तो यह हमारा जो हमें अभ्यास पुस्तिका मिली है बच्चों की वर्कबुक, तो उसमें हमें यहाँ पर करवाना है श्रुतलेखन। ये हमारा पेज नंबर छियासठ है, तो इस पर हमें श्रुतलेखन करवाने हैं।
आइए अब देखते हैं कि आकलन जो हमारा ट्रैकर रजिस्टर है, संकलन प्रपत्र जो वर्ग एक के लिए दिया गया है, सप्ताह बारह का जो हमारा आवधिक आकलन एक होगा तो इसमें हमें किस प्रकार से कार्य करवाना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप पृष्ठ क्रमांक यहाँ पर है पृष्ठ क्रमांक चार सौ तेईस। चार सौ तेईस में हमारा पहला आवधिक आकलन सप्ताह बारह का दिया हुआ है ट्रैकर ट्रैकर इसे हमें पूर्ण करना है। आइए देखते हैं इसमें क्या निर्देश दिए हुए हैं। शिक्षक साथी जांच प्रपत्र में बच्चों की जांच करें और इस संकलन प्रपत्र को भरें। उदाहरण के लिए कहानी कविता सुना पाना के कॉलम में बच्चे की वास्तविक स्थिति पर सही का निशान लगाएं। शब्दों में आवाज़ों की संख्या बताना, कॉलम में बच्चों की प्रतिक्रिया अनुसार सही या गलत का निशान लगाएं। शेष कॉलम में जवाब के अनुसार सही संख्या लिखें। और जो शेष कॉलम है, जैसे यहाँ पर बताया था कि जितने वर्ण या शब्द बच्चे पढ़ रहे हैं तो उसे उस कॉलम में लिखना है। अब आइए देखते हैं कॉलम इस प्रकार है। क्रमांक संख्या यहाँ पर लिखा हुआ है बच्चे का नाम, फिर लिखा है माता पिता का नाम। अब देखते हैं उद्देश्य हमारे क्या क्या है। मौखिक भाषा विकास, तो इसमें कुछ नहीं बोला या बोली, कोशिश की, सुना पाया या पाई। अब देखते हैं ध्वनि जागरूकता में हमारा सही या गलत। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो ध्वनि जागरूकता था तो इसमें जो शब्द दिए गए थे, शब्द यहाँ पर हमें अगर बच्चे ने सही बताया है, उन शब्दों को किया है तो उसमें सही का निशान लगाएंगे, नहीं तो वहाँ पर हम गलत का निशान लगाएंगे। गलत में गलत की जगह पर हम निशान लगाएंगे। देखिए अगर यहाँ कर पा रहा है तो सही में हम निशान लगाएंगे और नहीं कर पा रहा है तो गलत में निशान लगाएंगे। अब देखते हैं अगला उद्देश्य। तो अगले उद्देश्य में हमारा वर्ण एवं शब्दांश पठन, इसके अंतर्गत है वर्ण पठन, सही पढ़े गए वर्ण की संख्या लिखें। कुल वर्ण है सत्रह। तो यहाँ पर हमारे पीछे में जो वर्ण थे पढ़ने के लिए जो बच्चों के दिए गए थे उनकी संख्या कुल संख्या सत्रह है। तो यहाँ पर जितने भी बच्चे वर्ण पढ़ रहे हैं उसमें हम नंबर्स लिख देंगे। फिर दूसरा है शब्दांश पठन, सही पढ़े शब्दांश की संख्या लिखे, कुल शब्दांश है आठ। और कुल शब्दांश हमारे आठ दिए हुए थे पीछे हमने जैसे दिखाया था, तो उसमें हम जितने भी बच्चों ने पढ़ा है उस उसी में उतने ही संख्या को हम यहाँ पर लिख देंगे। या गलत या नहीं पढ़े गए वर्ण शब्दांश लिखे, और जितने बच्चों को बच्चों ने नहीं पढ़ा है जिन वर्ण को ये शब्द को, तो उसकी संख्या को हम यहाँ पर लिख देंगे। अब आइए देखते हैं अगला वर्ण एवं शब्दांश लेखन। किया वर्ण लेखन, सही लिखे गए वर्ण की संख्या लिखें। कुल शब्द बारह, कुल शब्द बारह दिए हुए थे हमारे, तो वहाँ पर हम इस ट्रैकर रजिस्टर में उतने ही वर्णों को लिखेंगे जो बच्चों ने लिखे हैं। शब्दांश लेखन, सही लिखे गए शब्दांश की संख्या लिखें। यहाँ पर भी शब्दांश लेखन में भी कुल शब्दांश आठ दिए हुए हैं, तो जितने बच्चों ने किए हैं उसी को लिखेंगे। श्रुत लेखन, अब देखते हैं सप्ताह बारह दिवस छः।
वर्ण लेखन सही लिखे गए वर्ण की संख्या लिखें, कुल वर्ण है बारह। तो इस प्रकार से ये हम आकलन ट्रैकर में भर के रजिस्टर में तैयार कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर भी कुछ निर्देश दिए हुए हैं। कुल कुछ कुल बच्चों के व्यक्तिगत जवाबों की संख्या कॉलम के अनुसार लिखें। मौखिक भाषा व ध्वनि जागरूकता की कुल संख्या उचित विकल्प में लिखें। वर्ण शब्दांश पठन व लेखन की कुल संख्या रेंज के अनुसार लिखें। अब यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ है कुल संख्या रेंज के अनुसार लिखें। इस पर गौर कीजिएगा, यहाँ लिखा है रेंज के अनुसार लिखें। इसका मतलब ये है कि जैसे यहाँ पे कुल वर्ण सत्रह लिखे हुए हैं, सत्रह वर्ण दिए हुए हैं, तो यहाँ पर देखो नीचे में आप यहाँ देख सकते हैं इस पेज में यहाँ पर ज़ीरो लिखा हुआ है, एक से दस लिखा हुआ है और ग्यारह से सत्रह लिखा हुआ है। तो हमें रेंज के अनुसार ही लिखना है। यहाँ पर ये जो लाइन लिखी हुई है, ये जो देख सकते हैं आप यहाँ पे डॉट डॉट में लाइन बनी हुई है, तो इसको हम पेंसिल से यहाँ पे लाइन कर सकते हैं। और जैसे यहाँ पर ग्यारह से सत्रह के बीच में बच्चों ने नंबर्स लाए हैं तो उसको हम इस रेंज में ही लिखेंगे। यहाँ पे यहाँ पर पेंसिल से हम लाइन कर लेंगे पहले इसके बराबर में इस रेंज में और उसी रेंज में हम यहाँ पर लिखेंगे। तो इस प्रकार से हम यहाँ अपना आवधिक आकलन जो है हमारा कक्षा एक का बारहवें सप्ताह का हमें पूर्ण करके रख लेना है। साथ ही अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ हम आप सभी के सामने लाते रहते हैं। धन्यवाद।